अनिल बलूनी जी, संजय जी, पत्रकार मित्रों, कल कैबिनेट की अपनी वरिष्ठ मंत्री स्मृति ईरानी ने गांधी परिवार के जमीन खरीदगी और उससे उपजे भ्रष्टाचार के मामले को लेकर विषय आपके सामने उठाया था। ओप इंडिया कॉम ने काफी विस्तार से चीजों को सामने लाया है। मैंने कांग्रेस पार्टी का जवाब देखा है। मैंने कहा जमीन खरीदी गई और rahul gandhi ने जमीन खरीदी, अपनी बहन को गिफ्ट कर दी और उनकी बहन ने एक संस्था को दे दी। हमें कांग्रेस पार्टी से इस उत्तर की अपेक्षा नहीं थी। जमीन खरीदना अपने आप में गड़बड़ नहीं है, जमीन किससे खरीदी गई यह बहुत जरूरी है, और जमीन एक ही व्यक्ति से क्यों खरीदी गई यह भी बहुत जरूरी है। अभी मैं आपके सामने विस्तार से रखूंगा चीजों को, लेकिन मैं पहले बता दूं कि robert vadra के पीछे rahul gandhi उनके जमीन के घपले में पूरी मजबूती के साथ खड़े हैं। Rahul Gandhi is standing firmly behind Robert Vadra in all the land deals, reeking of impropriety, abuse of power and also corruption. ये एचएल पहवा क्या चीज है? आज हम बीजेपी के मंच से देश के सामने इस विषय को उठाना चाहते हैं कि एचएल पाहवा क्या चीज है, क्या है वो, क्या है उनका बिजनेस, क्या है उनके आय का स्रोत, और इतनी बड़ी बड़े बड़े जमीन के ट्रांजैक्शन में वो जमीन के मालिक कैसे हैं। अभी हम आगे बताएंगे आपको कि पाहवा साहब बीच में कहते हैं कि हमारे पास कोई फंड नहीं है, तो फिर ये इतनी बड़ी जमीन वो रखते हैं, वो बेचते हैं और फिर दोबारा उसी जमीन को प्रियंका जी को बेच देते हैं एट वेरी हाई प्राइस। ये मैं भी आता हूं इस पर। इस पूरे मामले के एक दूसरा बहुत बड़ा बिंदु है सीसी थम्पी, और तीसरे हैं संजय भंडारी।
और आज जब मैं अपनी प्रेस वार्ता को कंक्लूड करूँगा तो राफेल पर rahul gandhi में इतनी तलखी क्यों है कि सुप्रीम कोर्ट के बावजूद बेबुनियाद, शर्मनाक और झूठे आरोप लगा रहे हैं, उसका कारण समझ में आएगा। मैंने आपको बताया था कि सेवनटीन्थ ऑफ मार्च 2008 को, मैंने नहीं, स्मृति जी ने बताया था, मैं सिर्फ रिकॉल कर रहा हूँ, सेवनटीन्थ मार्च 2008 को rahul gandhi ने छब्बीस लाख सैंतालीस हजार में 6.5 एकड़ जमीन पलवल में खरीदी, हसनपुर में। खरीदने वाले कौन थे, बेचने वाले कौन थे? एच एल पाहवा। खरीदने वाले कौन थे? rahul gandhi. किसके थ्रू? महेश कुमार नागर। ये देखिए, मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, एच एल पाहवा का नाम है, महेश कुमार नागर का नाम है, परचेजर rahul gandhi थ्रू महेश कुमार नागर। और ये सेल डीड भी आपको दिखाई गई थी, ये सेल डीड का पेज है। दूसरा, 3 मार्च 2008 को एच एल पाहवा साहब हसनपुर गाँव में फिर जमीन बेचते हैं, 72 कनाल। बेचने वाले कौन है? एच एल पाहवा। खरीदने वाले कौन है? robert vadra। किसके through? Mahesh Kumar Nagar. H L Pahwa seller, purchaser robert Vadra through Mahesh Kumar Nagar. तीसरा दिखाया हमने आपको कि अमीपुर में <clears throat> 40 कनाल जमीन खरीदी गई प्रियंका जी के द्वारा 28 अप्रैल 2006 को 15 लाख में। ये देखिए, सेल डीड में प्रियंका जी की फोटो है और इसमें भी वही है, H L Pahwa through. What is this H L Pahwa? Why he is the common factor in all these land purchase?